हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स सबसे सरल ब्रेकफास्ट। बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। Morning में हम सोचते हैं कि झटपट कोई नाश्ता बना लें, तो इससे सरल और इजी नाश्ता कोई नहीं हो सकता। और ये बहुत हेल्दी नाश्ता होता है। आप इसे Tifin में भी ले जा सकते हैं। इसे बच्चे बड़े सब खाना पसंद करते हैं। तो मैं बिल्कुल इजी तरीके से आपको बताऊंगी। और अगर आज लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो बिना लहसुन प्याज के ही मैं आज का ये poha recipe जो है मैं बिना लहसुन प्याज के बना रही हूँ। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। Poha तो आप कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप मेरे तरीके से बना कर देखिएगा। इसमें मैं सब्जी यूज़ करने वाली हूँ। आपको जो सब्जी पसंद होगा आप वो सब्जी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर लिया है फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने लिया है poha. तो आपको जितना बनाना होगा आप उतना poha लीजिएगा। तो मैंने एक पैकेट जो एक किलो का आता है पोहे का पैकेट, उसका मैंने आधा लिया है। यहाँ मैंने सब्जी में लिया है फ्रेंड्स एक बड़े साइज का आलू, जिसे छील के मैंने कट किया है। गोभी लिया है मैंने फूल गोभी। तो आप इसके जगह मटर ले सकते हैं या गाजर ले सकते हैं, आपको जो पसंद हो ले सकते हैं, लेकिन फूल गोभी ज़्यादा अच्छा लगता है इसमें। यहाँ मैंने लिया है एक टमाटर बड़े साइज का, उसे कट किया है। नींबू लिया है आधा टुकड़ा, कड़ी पत्ता लिया है, हरी मिर्च लिया है। तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। यहाँ मैंने लिया है मूंगफली, तो मूंगफली के दाने हमें लेने हैं। और यहाँ मैंने लिया है मसाले में, इसमें हम क्या डालेंगे तो ज़रा ज़रा सी हमें डालना है। तो थोड़ा सा हम डालेंगे लाल मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला, जीरा लिया है, नमक लिया है और हल्दी लिया है। इतना ही हमें डालना है। पोहे में हमको ज़्यादा मसाला यूज नहीं करना है, बस इसमें थोड़ा थोड़ा डालेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया, मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा। तेल लिया है मैंने। तो चलिए सबसे पहले गैस ऑन करके हम एक पैन चढ़ाएंगे। तो यहाँ मैंने पैन चढ़ा दिया। पैन के गर्म होते ही इसमें डालेंगे हम तेल। तो चलिए पहले तेल डाल देते हैं। इसके बाद हमें इसमें मूंगफली को डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो तेल डाला मैंने दो चम्मच। तेल को गर्म हो जाने देंगे अच्छे से और मूंगफली को हम डाल देंगे। जब इसमें से चटचट की आवाज़ आएगी तब आप समझ जाएं कि मूंगफली जो है भून गए हैं। क्योंकि मूंगफली अगर अच्छे से नहीं भूनेंगे तो जब आप poha बनाएंगे तो poha जब आप खाएंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा इसका टेस्ट मूंगफली का। तो मूंगफली को एकदम अच्छे से भून लीजिएगा। तो मूंगफली डाल दिया मैंने। गैस को मीडियम रखा हुआ है। अब चलिए इसे चलाते हुए हम भून लेंगे। तो जब ये भून जाएंगे तो इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा और मूंगफली भूनने के बाद में चटचट की आवाज़ आने लगती है। जब मूंगफली भूनने लगती है तो इसके बाद इसे हमें निकाल लेना है। तो लगातार चलाते रहिएगा ताकि ये जल ना जाए। तो ये देखिए कलर इसका एकदम चेंज हो गया है, मूंगफली हमारा भुन गया है। अब इससे ज़्यादा हमें डार्क नहीं करना है, नहीं तो फिर कड़ुआपन आ जाएगा इसमें। अब इसे हम जल्दी से निकाल लेते हैं।
तो चलिए पूरा निकाल लेंगे। अगर आपको लगे कि तेल कम है तो तेल आप फिर और डाल लीजिएगा, और नहीं तो फिर उतना तेल में ही बन जाएगा। मैं थोड़ा सा तेल मसाला कम ही यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स, मेरी आदत है, मैं घर में भी बनाती हूँ तो मैं ज़्यादा तेल यूज़ नहीं करती। तो ये देखिए मैं बस इतना ही तेल में बनाऊँगी। आपको लगे कम तो आप थोड़ा सा एक दो चम्मच और डाल लीजिएगा। तेल हमारा गर्म है, अब इसमें डाल देंगे जीरा। तो एक चम्मच छोटी चम्मच से मैंने डाला जीरा। इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता। इसके बाद डाल देंगे हरी मिर्च। पोहे में कड़ी पत्ता बहुत अच्छा लगता है डालने से, तो ज़रूर डालिएगा। जैसे कढ़ी में, सांभर में, पोहे में कड़ी पत्ता डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो जीरा हमारा भुन गया, कड़ी पत्ता डाल दिया। आराम से डालेंगे ताकि छींटे मत पड़े तेल के। हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा इसे भुन जाने देंगे। तो प्याज यहाँ मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, अगर आप प्याज यूज़ करना चाहते हैं तो आप प्याज यूज़ कर लीजिएगा। इसके बाद हम डाल देंगे आलू और ये गोभी, और इन्हें डाल के हमें अच्छे से भूनना है। तो आलू को डाल के पहले थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लेंगे। तो आप इस तरह से एक बार पोहा ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है, खाने में ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें हम डाल देंगे गोभी और इसे हम ढक ढक के भूनेंगे, क्योंकि कच्चा मत रह जाए। जो सब्जी हम यूज कर रहे हैं तो वो कच्चा ना रह जाए, इसके लिए हमें इसे ढक ढक के थोड़ा सा पकाना है, तभी ये पक पाएंगे। आप खुले खुले रखेंगे तो ये नहीं पक पाएंगे। तो ऐसे डाल के इसे मिक्स कर देंगे और इसे हम ढक के गैस को थोड़ा कम कर देना है हमें। गैस मीडियम फ्लेम पे है तो थोड़ा कम कर देंगे ताकि जले नहीं, और इसे हम ढक देंगे। ढक ढक के थोड़ा सा इसे हम पकने देंगे। ढक दिया। बीच बीच में हमें इसे चेक करते रहना है। अब इसे फिर से ओपन कर लेंगे। तो बीच में मैंने एक दो बार इसे चलाया था, तो आप देख रहे होंगे थोड़ा कलर भी इसका चेंज हो गया। तो आप ऐसे ढकेंगे तो ये जल्दी से पक जाएगा और आपका जो पोहा है वो झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। तो ऐसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे जो मसाले वगैरह हमें डालने हैं तो वो हम डालेंगे। तो चलिए नमक डाल देते हैं पहले, ताकि और जल्दी से ये पक जाए। तो नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा। तो नमक डाला। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, यही हमें डालना है। नमक डाल के ऐसे इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, आपको अगर लग रहा होगा फ्रेंड्स कि तेल बिल्कुल नहीं दिख रहा है, तो जब आप बनाएं तो तेल थोड़ा सा आप और डाल लीजिएगा, एक दो चम्मच। मुझे ठीक लग रहा है, इतना तेल में अच्छे से बन जाएगा। हल्दी डाल दिया। अब चलिए गरम मस ए, लाल मिर्च डाला।
गरम मसाला डाल देंगे और इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें हम टमाटर डाल देंगे ताकि सब जो है साथ साथ में अच्छे से पक जाए। तो मिक्स किया ऐसे। और टमाटर डालने के बाद में इसे हम फिर से ढक ढक के इसे हम पका लेंगे जब तक से आलू जो है हमारा पक न जाए और गोभी। तो अभी थोड़ा लाइट गोल हो गया है फ्रेंड्स, ये देखिए वीडियो बनाते हुए, तो आप माइंड मत कीजिएगा। फिर इसे मिक्स कर लेंगे ऐसे। अब टमाटर डाल देंगे और टमाटर डालने के बाद में इसे हमें ढक ढक के थोड़ा सा पका लेना है। जब तक ये पकते रहेगा तब तक हमें पोहा को फटाफट धो लेना है। तो पोहा को एकदम आप पानी में डाल के छोड़िएगा मत, बस पानी डालिएगा और पानी से तुरंत हमें पोहा को निकाल लेना है, नहीं तो पोहा जो है गीला गीला सा हो जाएगा, फिर आप बनाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो पानी डालिए, उसका तुरंत निकाल लीजिए। तो पोहा को मैं फटाफट धो लेती हूँ। अगर स्टेनर है तो स्टेनर के ऊपर आप डाल के डायरेक्ट नल के नीचे रखिए, बस वैसे ही आपको धो लेना है। तो पोहा को मैंने धो लिया। इधर आलू गोभी जो है हमारा वो पक चुका है। अब पोहा को डाल देंगे। तो पोहा का पूरा पानी निकाल के हमें डालना है। ये देखिए एकदम ड्राई होना चाहिए। पूरा डालने के बाद में इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मूंगफली दाना जो हमने फ्राई करके रखा है उसे डाल के मिक्स कर देंगे। तो चलिए इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और आप देख रहे होंगे कि ये हमारा पोहा झटपट बनकर तैयार हो गया। मॉर्निंग में सबके साथ होता है फ्रेंड्स, हम रोज़ रोटी पराठा नहीं बनाते। कभी-कभी ऐसा होता है कि समय बिल्कुल कम रहता है और हम सोचते हैं कि झटपट कोई नाश्ता बना लें, तो इससे झटपट नाश्ता बनने वाला और दूसरा नाश्ता कोई नहीं है। ये फट से बन जाता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं। और पोहा मूंगफली दाना तो सबके घर में हमेशा रहता है, तो आप इसे बना के बच्चों को Tifin में भी दे सकते हैं, बच्चे भी इसे पसंद करते हैं खाने में। तो ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे बच्चों को आप दें Tifin में तो उसके ऊपर थोड़ी सी आप प्याज कट करके डाल दें, थोड़ी सी मिक्सचर डाल दें, तो इससे क्या होगा कि बच्चे और उसे पसंद से खाएंगे। तो ऐसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। अब इसमें जो मूंगफली दाना है इसे डाल देंगे और उसे भी डाल के हम मिक्स कर देंगे। तो पूरा मूंगफली दाना डाल दिया मैंने और ये हमारा पोहा बनकर तैयार हो गया। अब इसे हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। तो चलिए इसे मिक्स करके इसके बाद मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। नींबू आप ज़रूर डालें, नींबू से पोहे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप जब भी कहीं बाहर खाएंगे तो देखेंगे वो ज़रूर नींबू होटल वाले या फिर जो भी ठेले वाले रहते हैं तो वो नींबू ऊपर से डालते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है पोहे में। तो चलिए मैं पहले आपको निकाल के दिखाती हूँ। एक प्लेट मैंने ले लिया, अब इसमें हम निकाल लेंगे। और इतने पोहे में आप आराम से तीन चार लोगों को नाश्ता दे सकते हैं। पहले मैं निकाल लेती हूँ इसमें।
तो हमने यहाँ प्याज यूज नहीं किया है फ्रेंड्स। अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज स्टार्टिंग में यूज़ कर लीजिएगा, और जैसे घर में कोई प्याज खाता है कोई नहीं खाता है तो आप ऊपर से प्याज बारीक काट के ऊपर से डाल दीजिए। अब नींबू का रस इसमें डाल देंगे। इसके बाद इसके ऊपर हम धनिया पत्ती डाल देंगे, थोड़ी सी थोड़ी सी प्याज कट करके डाल देंगे। आप चाहें तो थोड़ी सी मिक्सचर भी डाल सकते हैं। तो नींबू का बीज थोड़ा सा गिर गया, उससे मैं निकाल देती हूँ, अलग हटा देती हूँ। नींबू डालते समय ध्यान रखिएगा बीज न चला जाए। थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे। प्याज को मैंने बारीक काट कट करके रखा है, उसे थोड़ा सा मैं डाल दूँगी। और अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप फिर मत डालिएगा। और ये देखिए हमारा पोहा बनकर तैयार हो गया फ्रेंड्स। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पे नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।